आज की इस वीडियो में आप लोगों को एक ऐसा गुरुमंत्र देने वाला हूं जिससे कि आप बहुत जल्दी ढोलक सीख जाएंगे। एक स्टूडेंट अगर एक साल में सीख रहा है, वही चीज आप छह महीने में सीख जाएंगे। अगर कोई एक स्टूडेंट छह महीने में एक चीज कर रहा है, आप उसको तीन महीने में कर लोगे, मेरी गारंटी, अगर आपने ये मेरी बातें फॉलो कर ली। ये आप सबके लिए लेसन वन है। आप मेरे मुझे पता है मेरे स्टूडेंट्स यहाँ जितने भी व्यूअर्स देख रहे हैं, आप लोग ऑलरेडी बहुत अच्छी ढोलक बजाते हो, बड़ी प्रोफेशनली ढोलक बजाते हो, पर आपके लिए ये लेसन वन है। तो साथ ही साथ एक पैटर्न भी कर लेंगे और इस पैटर्न को कैसे तैयार करना है इन बातों को फॉलो करते हुए जो मैं बोल रहा हूं, ये पैटर्न देख लेंगे हम, ठीक है। इस पैटर्न को साथ में देख लेंगे। अब आप समझिए बात को। सबसे पहले हम लोगों को जब ढोलक सीखना स्टार्ट करना है तो हमने बेसिक पे सबसे ज्यादा ध्यान देना है। पर बेसिक पे ध्यान देते हुए जब हम प्रैक्टिस करते हैं किसी भी चीज को, फॉर एग्जांपल मैंने आपको लेसन दिया कि आपने तिन और ता बजाना है, तिन ता। आधे से ज्यादा स्टूडेंट तो सोचते हैं अरे यार क्या है ये तो बड़ी सिंपल जैसा है, ये तो हम बजा ही लेंगे। बजा तो लोगे, आप बजा भी रहे हो तिन ता तिन ता, क्या आपकी रिस्ट यूज हो रही है? क्या आपके थंब की पोजीशन सही है? क्या आपका हाथ ढीला है? क्या जो तिन की आवाज हमें चाहिए वैसी आवाज आ रही है कि नहीं आ रही? ता की आवाज वैसी ही आ रही है हमेशा कि नहीं आ रही? या अगर एक आधी बार आ भी रही है तो क्या कंसिस्टेंट है? मतलब हर बार जब आप तिन बजा रहे हो तो बिल्कुल वैसी आवाज आ रही है? कितनी सारी चीजें इस, इस एक छोटी सी तिन ता में। आप लोग इन सब चीजों की तरफ ध्यान ही नहीं देते हो, सिर्फ बजाने पे कर ली सर प्रैक्टिस हो गई हमारी। तभी तो आप लोग नहीं सीख पाते। एक चीज को करना जहां हमने एक दिन की चीज है उसको आप एक महीना लगा दोगे। मेरी इन बातों को फॉलो कर लीजिए जो आज बोल रहा हूं। सबसे पहली बात, प्रैक्टिस क्यों करते हैं हम? जब हम प्रैक्टिस करते हैं एक चीज को बजा बजाकर अपने माइंड में अपने हाथ में बिठाने, यह है प्रैक्टिस का मतलब। What if कि अगर आप प्रैक्टिस ही गलत कर रहे हो, उल्टी सीधी प्रैक्टिस कर रहे हो, फिर अब आप लोग सोच रहे होंगे नहीं हम तो बढ़िया प्रैक्टिस करते हैं। नहीं, आप गलत प्रैक्टिस करते हो, मुझे पता है। दो हज़ार सोलह से आज तक हजारों स्टूडेंट्स मुझसे पर्सनली सीख चुके हैं, अभी भी करंटली कई सौ स्टूडेंट सीख रहे हैं। मैं डेली बेसिस पे ये चीजें देखता हूं, आप लोग सही प्रैक्टिस नहीं करते हो। इसलिए जो बताया जा रहा है, जैसे बताया जा रहा है वैसे प्रैक्टिस करनी है। That is why तो टीचर से सीखना बहुत जरूरी है। गुरु बिना ज्ञान नहीं होता, इसीलिए क्योंकि गुरु आपको क्या करना है क्या नहीं करना, सही करना गलत करना, वो सब सिखाएंगे। जब हम खुद से करते हैं तो कुछ भी करते हैं। फॉर एग्जाम्पल तिन ता तिन ता, तो इसमें रिस्ट से लेकर हैंड पोजिशनिंग से लेकर साउंड साउंड डिफरेंस से लेकर एक एक चीज आपके बिल्कुल वैसे ही कॉपी होनी चाहिए जैसे आपके टीचर बजा रहे हैं। ठीक, मेरा सेकंड पॉइंट, जब प्रैक्टिस करने कर रहे हैं तो क्या गलती नहीं होगी? सबसे होती है गलती, कोई परफेक्ट नहीं बजाता। तो आपको क्या लगता है आप गलती नहीं करते हो बजाते हो प्रैक्टिस करते हुए? आप गलती करते हो बट आप गलती को देखते नहीं हो और उस गलती के साथ ही प्रैक्टिस करते रहते हो और वही गलत परमानेंट बैठ जाता है। फिर अगर आपको कहीं घूम फिर के होगा कि नहीं यार मेरी ढोलक तो कुछ अलग बज रही है, मुझे सही सीखना है, फिर जो पुराना गलत था उसको अनलर्न करने में समय लगेगा, फिर सही तरीके से सीखने में समय लगेगा। जहां एक चीज को एक हफ्ता लगना था आप कई महीने लगा दोगे। इसलिए प्रैक्टिस करते हुए हमेशा देखना है आप कहां गलती कर रहे हो। गलती को पकड़ लिया इसका मतलब खुद ही सही कर लोगे। देखिए पैटर्न ये है, धी ता ता ती क ता ता ती क ता ता ती ग धा ता, धी ता ता ती क ता ता ती क ता ता ती क धा ता। अभी अच्छे से बताऊंगा। आगे बढ़ने से पहले देखिए, अगर किसी को भी बेस्ट क्वालिटी इंस्ट्रूमेंट्स चाहिए, देखिए हमने ढोलक बनाई है, प्रोफेशनल ढोलक है। ऐसे ही हम बेस्ट क्वालिटी इंस्ट्रूमेंट्स बनाते हैं, तबलास बनाते हैं, ढोलक्स बनाते हैं। अगर आपको अपने घर पे अपने एड्रेस पे बेस्ट क्वालिटी इंस्ट्रूमेंट्स अच्छे प्राइस पे चाहिए, सिर्फ पचपन सौ रुपये से हमारी ढोलक स्टार्ट हो जाती है। अच्छे प्राइस पे अगर अच्छी ढोलक चाहिए हमसे ज़रूर कॉन्टैक्ट कीजिए व्हाट्सएप के थ्रू। और अगर आप प्रॉपर वे में ढोलक तबला हमसे सीखना चाहते हैं, वन टू वन सीखना चाहते हैं, व्हाट्सएप पे कॉन्टैक्ट कर लीजिएगा, हमारी क्लासेस ज्वाइन कर लीजिएगा। इस पैटर्न को तैयार करना है। मेरा थर्ड पॉइंट पहले समझ लेंगे, उसके बाद इस पैटर्न को तैयार करेंगे। थर्ड पॉइंट क्या है कि हमेशा हर चीज को स्लो बजाइए। पहला पॉइंट था जब भी प्रैक्टिस करनी है सही प्रैक्टिस करनी है, जो बताया वैसे प्रैक्टिस करनी है। सेकंड पॉइंट था गलतियां तो होंगी, गलती को देखना है, हर बार कोई नई गलती करो, एक ही गलती को रिपीट कर रहे हो आप, ठीक है, तो गलती को देखना है कहां गड़बड़ हुई है। थर्ड, स्लो कर दीजिए। जब आपने स्लो कर दिया आप गलती भी देख पाओगे, आप सही भी बजा पाओगे, पहले दोनों के पॉइंट खुद ही सही होंगे। ये वाला पैटर्न इन तीनों चीजों को फॉलो करते हुए पैटर्न है धी ताता तिक ताता तिक ताता तिक धाता धी ताता तिक ताता तिक ताता तिक धाता धी ताता तिक ताता। अब ये तो इस टेम्पो में तो बजेगा गाने में, आप क्या इस इस टेम्पो पे प्रैक्टिस करोगे? बिल्कुल नहीं। आप इसको बजाओगे धी ताता तिक ताता तिक ताता ती ग धा ता। अब इस स्पीड पे आप एक्यूरेसी मेंटेन कर पाओगे, जैसे आपके टीचर बजा रहे हैं बता रहे हैं बिल्कुल वैसे बजा पाओगे। गलतियां फिर भी होंगी पर गलतियों को देख पाओगे क्योंकि आप स्लो हो, समय ज्यादा है सोचने का, हर चीज को मेंटेन करने का आपके पास समय ज्यादा है। आप ये ये चीज कभी नहीं समझते, बस तेज बजवा लो जितना बजाना है, ठीक है, मैं ये भी कर लूं मैं वो भी कर लूं, एक भी चीज अच्छे से नहीं होती, इसलिए हमेशा स्लो। देखिए धी ता ता ती क ता ता ती क ता ता ती ग धा ता, धी ता ता ती क ता ता ती क ता ता ती ग धा ता, धी ता ता ती क ता ता।
अब इतना स्लो जब बजा रहे हो तो इनफ टाइम है सोचने का, हर एक चीज एक्यूरेसी मेंटेन करने का। अब इस हिसाब से जब आप प्रैक्टिस करोगे तो मैं आपको गारंटी दे रहा हूं एक दिन में चीजें आप तैयार करोगे। ये बेस में भी देखिए, धी ता ता तिक ता ता तिक ता ता तिक धा ता धी ता ता तिक ता तिक ता ता तिक धा ता। हमेशा टेक्निक पे और एक्यूरेसी पे फोकस कीजिए। एक बार एक्यूरेसी की आदत हो गई तब आप हमेशा सही बजाओगे, साफ बजाओगे। क्योंकि जब एक्यूरेसी नहीं होती तो यही चीज अगर आप बजा रहे हो तो साफ नहीं सुनेगी, मतलब कि तो क्या ये सही है? बोल तो ठीक है वही बज रहे हैं, क्या बोल सुन वो रहे हैं, कुछ और ही सुन रहा है। और लाउड कितना, ये संगीत नहीं है, ये शोर है। इसको हमने सॉफ्ट करना है, कंसिस्टेंट करना है। आउटर बोल धी ता ती ता ता ती धा धी ता ता ती धा ता धी ता ती ता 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 ती धा ता। अब जब आप एक्यूरेसी की तरफ ध्यान दोगे और इन तीन पॉइंट्स को फॉलो करते हुए प्रैक्टिस करोगे, आप बहुत ही कम समय में सीख जाओगे। कोई भी चीज आप टारगेट कर रहे हो कि मुझे ये चीज सीखनी है, मैं बता रहा हूं ऑन एन एवरेज जितना समय लगता है आपको उससे कम समय लगेगा। तीन बातें दोबारा से बोल रहा हूं, प्रैक्टिस करनी है, सही प्रैक्टिस करनी है, जो बताया है वैसे प्रैक्टिस करनी है, एक एक चीज पे फोकस होना चाहिए। दूसरा चीज, गलतियां फिर भी होंगी बट गलतियों को देखना है, गलतियों को रिपीट कभी नहीं करना। तीसरी चीज, हमेशा स्लो बजाइए। जब आप स्लो बजाओगे आप अच्छा बजाओगे, परफेक्ट बजाओगे। अच्छी लगी हो वीडियो लाइक करना मत भूले, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए, रेगुलर वीडियोस आ रही हैं आप लोगों के लिए, और लाइक करना मत भूले। Thanks for watching.